Hello students, welcome back to our YouTube channel Star Study Centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे UP Polytechnic group A के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, पिछले साल पूछे गए क्वेश्चंस हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना आपके लिए है, आप सभी लोग प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। जब आप ऐसा करते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है और जो सबसे पहले सबसे तेज़ आंसर देंगे उनका नाम हम विगत वीडियो के भांति ही अगले वीडियो में हम पिन करेंगे कमेंट में उनके नाम और वीडियो में नाम जरूर लेंगे। तो चलिए आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कार्य का सीजीएस मात्रक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कार्य का सीजीएस मात्रक है। चार ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, चार ऑप्शंस आप सभी के सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है न्यूटन मीटर, दूसरा ऑप्शन है जूल, तीसरा ऑप्शन है अर्ग और चौथा ऑप्शन है हॉर्स पावर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, हम आपको टाइम देते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अर्ग, क्योंकि कार्य का जो सीजीएस मात्रक है पद्धति में वो अर्ग होता है। सीजीएस की बात करें तो सी से होता है सेंटीमीटर, जी से होता है ग्राम और एस से होता है सेकेंड। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। दूसरा क्वेश्चन है, एक किलोवाट घंटा का मान है। दूसरा क्वेश्चन है, एक किलोवाट घंटा का मान है। वेरी कॉमन क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है वन हॉर्स पावर, दूसरा ऑप्शन है three point six into ten to the power six joule, तीसरा ऑप्शन है छत्तीस सौ जूल और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर आप सभी का बी सही है, थ्री तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात छः जूल होता है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। तीसरा क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में न्यूटन सेकेंड इकाई है। एसआई पद्धति में न्यूटन सेकेंड इकाई है। यहाँ पर पत्थर लिखा गया है, सो कि आज बहुत ही गर्मी है इसलिए टाइप करते समय थोड़ा माइंड स्लिप किया है, आप लोग इसको पत्थर ना समझ करके पद्धति समझिएगा। तो न्यूटन सेकेंड की जो इकाई है वो एसआई पद्धति में क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का संवेग की, ऑप्शन नंबर बी बल के आवेग की, ऑप्शन नंबर सी संवेग एवं बल के आवेग दोनों की, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आज का जो सबसे पहला कमेंट आएगा उसका नाम हम अगले वीडियो में ज़रूर लेंगे और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर बताएगा उसका नाम हम कमेंट बॉक्स में पिन करेंगे तुरंत ही। चलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो आप सभी का ऑप्शन नंबर बी है, बल के आवेग की। बता दें एसआई पद्धति में आवेग का मात्रक न्यूटन सेकेंड होता है। चलिए आते हैं चौथे क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। चौथा क्वेश्चन है, ऊर्जा का मात्रक नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है जूल, ऑप्शन नंबर बी है किलोवाट प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर सी है मेगावाट और ऑप्शन नंबर डी है न्यूटन मीटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो आप सभी का ऑप्शन नंबर सी राइट है, क्योंकि मेगावाट जो है ये ऊर्जा का मात्रक नहीं है, इसे शक्ति या सामर्थ्य का मात्रक कहा जाता है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। पांचवा क्वेश्चन है मैग्नीज, पांचवा क्वेश्चन है मैग्नीज यानी एम एन ट्वेंटी फाइव का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। पहला ऑप्शन है दो आठ तेरह दो, बी ऑप्शन है दो आठ चौदह एक, सी ऑप्शन है दो आठ आठ सात और डी ऑप्शन है दो आठ दस पाँच। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा, ये बोरबरी रूल के हिसाब से पूछा गया है, तो इसमें आप सभी का ऑप्शन नंबर ए सही होगा दो आठ तेरह दो। ये एम एन ट्वेंटी फाइव का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर इस तरीके से। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है जिस ताप पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उस ताप को क्या कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है क्रांतिक ताप, ऑप्शन नंबर बी है गलनांक, ऑप्शन नंबर सी है हिमांक और ऑप्शन नंबर डी है क्वथनांक। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो आप सभी का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। बता दें कि वह ताप जिस पर किसी द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय वाष्प दाब के बराबर हो जाता है उसे द्रव का क्वथनांक कहते हैं, यानी बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। सो आज के इस वीडियो में केवल छः क्वेश्चन ही आपको बताए गए हैं। थोड़ा मौसम गर्म होने की वजह से मैं स्लाइड्स तैयार नहीं कर पाया हूं। अगले वीडियो में क्वेश्चन को बढ़ाने की कोशिश ज़रूर की जाएगी। तो आज के इस वीडियो में आपने कितना उत्तर दिया है हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।